Hello everyone, my name is Trivesh and you are watching my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में भी आप लोग बहुत ही यूज़फुल स्ट्रक्चर सीखने वाले हो, बहुत ही अच्छे सेंटेंसेस की फॉर्मेशन है, क्योंकि आज जो मैंने लैंग्वेज उठाई है, बेसिकली जो लैंग्वेज है वो फॉरेन की लैंग्वेज, मतलब कि जो सेंटेंस के स्ट्रक्चर्स है ना, वो भी स्ट्रक्चर्स आपको इस तरीके से मिलेंगे कि जो आपको नॉर्मली शायद यूजुअली इंडिया में या फिर हमारी जो इंग्लिश है जो हम बोलते हैं जर्नली उसमें नहीं नहीं सुनने को मिले। वही आइडिया मैंने दिमाग में रख के आज की वीडियो के लिए subtitles चूज़ किए हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैंने कल एक सवाल पूछा था, ठीक है, और उसका जवाब कई सारे लोगों ने कमेंट बॉक्स में दिया, कुछ सही थे कुछ गलत थे, ठीक है। तो मैंने ये सवाल पूछा था कि क्या आप अभी कभी अमेरिका गए हो, ठीक है, इस तरह से मैंने एक सवाल पूछा था। सो लोगों ने वहाँ पे रिप्लाई किया हैव यू एवर गॉन, ठीक है, have you ever gone to America. देखो ये जो गॉन है इस कंडीशन में किसी देश के अंदर, यहाँ पे ये चीज़ ना सही साउंड नहीं करेगी, आप इस चीज़ को ध्यान रखो। गॉन का मतलब ये होता है कि मैं कहीं गया और आ गया, इस तरीके से। अगर मान लीजिए आप अगर अमेरिका जाओगे तो ऐसा तो नहीं है ना कि बस गए, उतरे फ्लाइट से, बाहर निकले, देखा और वापस चल दिए, ऐसा नहीं होगा। आप वहाँ पे कुछ टाइम रहोगे, चाहे एक दिन, दो दिन, तीन दिन, आप वहाँ पे कुछ टाइम बिताओगे। ऐसी सिचुएशंस में, ऐसी कंडीशंस में हम बीन का यूज़ करते हैं, ठीक है, कि have you ever been to America, क्या तुम कभी अमेरिका में गए हो या फिर अमेरिका रहे हो, इस तरीके से बनता है। अगर मान लीजिए कहीं मैं किसी स्कूल की या किसी बिल्डिंग की, किसी मॉल की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पे मैं गॉन का यूज़ कर सकता हूँ, क्या तुम उस मॉल में जा चुके हो, इस तरीके से have you ever gone to, वहाँ पे ये चीज़ सही बनेगी, क्योंकि मॉल एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे मैं शायद जाऊँगा आधे घंटे में दस मिनट बाद वापस आ जाऊँगा, ठीक है, वहाँ पे कुछ कोई रहने के लिए नहीं जाता है। लेकिन जहाँ पे आप स्टे करते हो, जहाँ पे आप रुकते हो, यहाँ पे स्टे करते हैं, वहाँ पे हम गॉन के जगह बीन का यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है, इंस्टेड ऑफ कि आप इस ऐसे गॉन का यूज़ इस तरीके से करो, have you ever gone to America, ये सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है वो वहाँ पे इतना सही नहीं रहेगा। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला हमारे पास सेंटेंस है, हर गाने के लिए वे आप पर एक समय सीमा निर्धारित करते हैं। अब बेसिकली ये किसकी बात कर रही है, ये एक सिंगर है, ठीक है, और ये बात कर रहे हैं जो प्रोड्यूसर्स होते हैं गाने के, जो मेकर्स होते हैं उनकी बात, कि हर गाने के लिए वे आप पर एक समय सीमा निर्धारित करते हैं। अब यहाँ पे जो सेंटेंस है, <clears throat> ये सेंटेंस है आपका आ, कैसे मतलब प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है। अब यहाँ पे एक छोटी सी जो है टाइपिंग मिस्टेक है, बहुत हल्की सी है, मैं आपको समझा दूंगा। जहाँ पे आउट लिखा हुआ है ना, बेसिकली ये पुट है, P U T, O U T नहीं है, पी यू टी है, तो ये टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सेंटेंस बना है, हर गाने के लिए वे आप पर एक समय सीमा निर्धारित करते हैं। समय सीमा निर्धारित करने का मतलब क्या होता है, एक डेडलाइन रख देना। डेडलाइन होती है समय सीमा, कि अगर मैंने बोला कि भाई इस काम को तुम्हें दो घंटे में ख़त्म करना है, तो दो घंटे आपकी डेडलाइन है, ठीक है। सो हर घंटे के लिए वे आप पर समय सीमा निर्धारित करते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है। और देखो डूअर से सेंटेंस उठाओ, डूअर से अगर सेंटेंस उठाओगे तो यहाँ से सेंटेंस मिलेगा कि वो आप पर एक समय सीमा निर्धारित करते हैं। यहाँ से हुआ डूअर से। अब इससे पहले क्या आ रहा है, हर गाने के लिए, सो फॉर एवरी सॉन्ग। अब अगर ये जो पहली जो टर्म है हर गाने के लिए, इसकी इसकी जो इंग्लिश है वो चाहो तो सेंटेंस के शुरू में लिख दो या चाहो तो सेंटेंस के एंड में लिख दो, वो कॉल रहेगी आपकी, ठीक है। सो फॉर एवरी सॉन्ग, हर गाने के लिए। अब सेंटेंस बचा वो आप पर एक समय सीमा निर्धारित करते हैं। कौन सा सेंटेंस है? प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, सिंपल है, ना ही नेगेटिव है और ना ही क्वेश्चन है। सो फॉर्मूला मेरा क्या रहेगा? डूअर, मेन वर्ड और एक्शन। डूअर कौन है? वो, मतलब दे। मेन वर्ड लगेगा डू. एक्शन क्या है? निर्धारित करना। अब समय सीमा निर्धारित करना, इसको हम बोलते हैं पुट, पुट अ डेडलाइन, ठीक है, पुट। और यहाँ पे पुट के अंदर डू छुपा और कोई चेंज नहीं आया, तो ये ओ यू टी नहीं है, ये पी यू टी है, ये टाइपिंग मिस्टेक है। They put a deadline on you. On you का मतलब किसी पर कोई समय सीमा निर्धारित कर देना, किसी पर कोई डेडलाइन रख देना। सो पूरा सेंटेंस क्या बना? हर गाने के लिए वो आप पर एक समय सीमा निर्धारित करते हैं। For every song they put a deadline on you. या फिर आप इसको जो फॉर एवरी सॉन्ग है ये आप एंड में भी लगा सकते हो कि they put a deadline on you for every song. इस तरीके से आप बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है, मेरे लिए ये एल्बम थोड़ी अलग थी क्योंकि ये मेरी दसवीं एल्बम है, ठीक है। अब ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस है आपका पहला वाला जो है, मेरे लिए ये एल्बम थोड़ी अलग थी, तो ये सेंटेंस है आपका सिंपल पास्ट का, ठीक है। तो सिंपल पास्ट का रूल क्या है, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या थी, ठीक है। तो यहाँ किसकी बात कर रहे हैं, ये एल्बम, ठीक है, ये एल्बम थी, ठीक है, इसकी बात कर रहे हैं। सो दिस एल्बम, ठीक है, दिस एल्बम, अब आएगा मेन वर्ड वॉज, ठीक है। अब वो क्या थी, थोड़ी अलग, so was a little different मेरे लिए, फॉर मी। एक तरीका तो ये हो गया कि this album was a little different for me, या फिर आप फॉर मी को शुरू में भी लगा सकते हो, for me this album was a little different. लेकिन यहाँ पे जो सेंटेंस बोला गया वो बोला गया this album for me was a little different. अब ये जो है ये वर्ड प्ले है, आप ये मानकर चलो, ठीक है। यहाँ पे इस सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है इस तरीके से नहीं मिलेगा, रिटर्न में तो आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा। अब हिंदी में भी हम कई जगह इस तरीके से बोल पड़ते हैं ना, ठीक है। जैसे कि मान लो मुझे कोई लाइन बोलनी हो कि कल मैं पाँच बजे स्कूल पहुंच जाऊंगा, ठीक है, तो मैं स्कूल पहुंच जाऊंगा कल पाँच बजे, मैं पाँच बजे कल स्कूल पहुंच जाऊंगा। इस तरीके से देखो मैंने इस एक ही हिंदी के सेंटेंस को कितनी तरह से घुमाया। सेम इंग्लिश में भी ये चीज़ें होती हैं। कायदे में अगर आपको एक वैसा सेंटेंस देखना हो जो कि ग्रामेटिकली करेक्ट होता, तो यहाँ पे फॉर मी या तो सेंटेंस के शुरू में होता या सेंटेंस के एंड में होता, या फिर अगर मुझे बीच में लगाना है ना तो ये होता मेन वर्ड के बाद कि क्या है उससे पहले। So this album was for me a little different, इस तरीके से बनता। So this album for me, ये एल्बम मेरे लिए वॉज अ लिटिल डिफरेंट, थोड़ी अलग थी, इस तरह से सेंटेंस बना है।
ठीक है, क्योंकि ये मेरी दसवीं एल्बम है। अब क्योंकि के लिए मैंने बिकॉज लगाया, अब बिकॉज की जगह आप एक और चीज़ का यूज़ कर सकते हो, क्या है वो, एज। ठीक है, एज भी यहाँ पर वही सेंस लेकर चलेगा कि जैसे कि, इस तरीके से। ठीक है, ये मेरी दसवीं एल्बम है। ठीक है, अब यह ये कौन सा सेंटेंस है, ये है आपका सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस। अब इसका फॉर्मूला क्या होगा, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है। ठीक है, सो ये मेरी दसवीं एल्बम है, बात चल रही है ये की, सो इट, मेन वर्ड लगा इज। अब ये क्या है, मेरी दसवीं album, my tenth album, simple sentence है। सो पूरा सेंटेंस क्या बना, मेरे लिए ये एल्बम थोड़ी अलग थी क्योंकि ये मेरी दसवीं एल्बम है। This album for me was a little different because it is my tenth album. अब यहाँ पे मैं आपसे आज का सवाल पूछता हूँ। मैं ये सोच रहा था कि इस वाले क्वेश्चन के ऊपर एक छोटी सी वीडियो बनाई जाए और मैं, अ, देखो शायद अगर मुझे कल थोड़ा टाइम मिलता है तो मैं शॉर्ट में इसका आंसर डालूंगा। ठीक है, शॉर्ट में। अब मुझे आप ये बताओ, डोंट यू डेयर या do not, you do not dare, ठीक है, इनमें से कौन सा सही है और क्यों सही है। ठीक है, जैसे कि अगर मुझे बोलना हो don't you lie to me, या फिर एक you do not lie to me, अब इनमें से कौन सा सही है और क्यों सही है, अगर आपको इसका जवाब पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ, वरना मैं इसके ऊपर एक छोटी सी वीडियो बनाऊंगा। अब या तो मैं शॉर्ट्स में बनाऊंगा या फिर देखते हैं कि मैं हो सकता है कि नेक्स्ट वीडियो के अंदर ही उसका आंसर दे दूं आपको। ठीक है, क्योंकि अलग से वीडियो बनाना ना बड़ी प्रॉब्लम कर देगा। ठीक है, तो यहाँ पे अब है, और मैं साल में दो चार महीने से ज़्यादा काम नहीं कर सकती, और के लिए एंड लगाया, साइड में रख दिया। सेंटेंस है मेरा, मैं साल में दो चार महीने से ज़्यादा काम नहीं कर सकती। कौन सा सेंटेंस है, यह है कैन वाला सेंटेंस, कुछ कर सकना, कर सकना वैसा वाला। सो फॉर्मूला क्या लगेगा, नेगेटिव सेंटेंस है। सो नेगेटिव का फॉर्मूला क्या लगेगा, डूअर मेन वर्ड नॉट और action, doer main word not और एक्शन। डूअर कौन है यहाँ पे करने वाला, मैं, आई। मेन वर्ड क्या लगा, कैन, उसके साथ क्या आया, नॉट। एक्शन क्या है यहाँ पे, काम करना। ठीक है, सो आई कैन नॉट वर्क, ठीक है, मैं काम नहीं कर सकती। मोर, अब यहाँ पे देन है ये, T H A T that नहीं है, देन है ये, T H A N, for more than two four months in a year. ठीक है, I can not work more than two four months in a year, मैं साल में दो चार महीने से ज़्यादा काम नहीं कर सकती। अब ये कह रहा है यहाँ पे क्या होता है जब आप अपना काम समय पर पूरा नहीं करती हैं। अब देखो जो पहला सेंटेंस है ना, क्या होता है, ठीक है, क्या होता है। अब ये एक सवाल है, ठीक है, ये एक सवाल है। अब सवाल कौन सा है, ये present sorry present indefinite sentence है और एक सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में नहीं दे सकता। So question word, main word और डूअर, ये होना चाहिए था। डूअर यहाँ पे है नहीं तो सीधा एक्शन आ जाएगा कि क्वेश्चन वर्ड, मेन वर्ड और एक्शन। क्वेश्चन वर्ड क्या है, क्या होता है, तो क्या क्वेश्चन वर्ड है, व्हाट, मेन वर्ड डज। ठीक है, अब यहाँ पे एक्शन क्या है, happen. So what does happen, ये तरीका है बिल्कुल सही ग्रामेटिकली यहाँ पे। लेकिन सवाल पूछा है व्हाट हैपन्स, व्हाट हैपन्स कि क्या होता है। अब डज जो है ये हैपन के अंदर छुपा हुआ है और इसीलिए हैपन के एंड में एस लगा हुआ है कि व्हाट हैपन्स, क्या होता है जब आप अपना काम समय पर पूरा नहीं करती हैं। अब ये सेंटेंस कंफ्यूज कर सकता है, इसीलिए सिंपल करने के लिए जब के लिए हम वेन लगा के साइड में रख देंगे। जब के लिए वेन लगाया और साइड में रख दिया। सेंटेंस मेरे पास बचा, आप अपना काम समय पर पूरा नहीं करती हैं। ठीक है, ये कौन सा सेंटेंस है? ये है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का, ता है ती है ते है, और इसका नेगेटिव सेंटेंस है कि आप अपना काम समय पर पूरा नहीं करती हैं। समझ रहे हो? तो यहाँ पे जो फॉर्मेशन रहेगी डूअर मेन वर्ड नॉट और एक्शन की रहेगी। डूअर कौन है? आप, यू। मेन वर्ड लगेगा डू, उसके साथ आया नॉट. एक्शन क्या है यहाँ पे? काम पूरा करना, मतलब पूरा करना, खत्म करना, तो मतलब फिनिश। ठीक है, so when you do not finish your work on time, simple sentence बन गया ना, समय पर पूरा नहीं करती अपना काम। सो पूरा यहाँ पे सेंटेंस हमारा क्या बना, क्या होता है जब आप अपना काम समय पर पूरा नहीं करती हैं। What happens when you do not finish your work on time, what happens when you do not finish your work on time, कि क्या होता है जब आप अपना काम समय पर पूरा नहीं करती हैं। ये क्या कोई है जो आपको कॉल करता है और चिल्लाता है, ठीक है, क्या कोई है जो आपको कॉल करता है और चिल्लाता है। अब इस सेंटेंस को ना आप बहुत ध्यान से समझेंगे तो ही समझ में आएगा। मैंने बताया हुआ है कि हम जब भी किसी की एग्जिस्टेंस की, किसी की प्रेजेंस की बात करते हैं, सो देयर से शुरू करते हैं। ठीक है, there is a bottle in fridge, कि फ्रिज में एक बोतल है। अगर इसी सेंटेंस को मुझे ऐसे बोलना हो कि कोई है, ठीक है, फिलहाल ये समझो कोई है, तो ये बनेगा कैसे, there is somebody, there is somebody, कोई है, ऐसे बन गया कि हम किसी की एग्जिस्टेंस की और प्रेजेंस की बात कर रहे हैं। देयर इज समबडी, कोई है। अब मुझे बोला है क्या कोई है, सो मैंने बताया हुआ है जब भी किसी सेंटेंस के एंड में क्या लगे या फिर एक सवाल आ जाए जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकूँ, सो वहाँ पे क्या होता है, मेन वर्ड पहले आ जाता है। सो कोई है, देयर इज समबडी, क्या कोई है, मेन वर्ड क्या है, इज, तो इज उठ के पहले आ जाएगा। सो इज देयर समबडी, समझ गए इतनी सी कि इज देयर समबडी, क्या कोई है। नेक्स्ट सेंटेंस है जो आपको कॉल करता है और चिल्लाता है। ठीक है, अब यहाँ पे समझने वाली चीज ये है कि ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस है मेरा प्रेजेंट इंडेफिनिट, जो आपको कॉल करता है और चिल्लाता है। अब यहाँ पे जो जो है ना, ये मेरा डूअर है, ठीक है, काम को करने वाला है जो, कि जो कॉल करता है और चिल्लाता है। सो, जो के लिए मैं क्या लगाऊंगा, हु, तो मतलब हु मेरा डूअर है। So doer main word action की फॉर्मेशन डाल दो। डूअर कौन है, हु, मेन वर्ड क्या लगेगा हु के साथ? डज, क्योंकि हु जो है वो हमारा सिंगुलर सिंगुलर ट्रीट होता है। सो हु डज, एक्शन क्या है यहाँ पे? कॉल करता है और चिल्लाता है, कॉल एंड येल, ठीक है। अब डज छुपेगा कॉल के अंदर, ठीक है। So who calls you and yell नहीं है, यहाँ पे भी येल्स आएगा, ठीक है। अगर आपको मैंने एकदम से इसीलिए ही नहीं बोला कि कहीं आप इस चीज़ को कैच ना करो, तो जिसने भी सेंटेंस मेरे बोलने से पहले पूरा पढ़ा होगा उसको यहाँ पे इस चीज़ की गलती लगी होगी कि यहाँ पे येल नहीं आएगा, येल्स आएगा। अगर पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस होता तो दोनों में ही सेकंड फॉर्म बनती, हु कॉल्ड एंड येल्ड, इस तरीके से सेंटेंस बनता। सो यहाँ पे जब प्रेजेंट इंडेफिनिट है और डज छुप रहा है तो वो डज एक एक्शन में नहीं छुपेगा, दोनों में छुपेगा कि कॉल करता है और चिल्लाता है, तो कॉल के अंदर भी डज छुपेगा, एस लगेगा, और येल में भी एस लगेगा, ठीक है। सो पूरा सेंटेंस क्या बना, क्या कोई है जो आपको कॉल करता है और चिल्लाता है, is there somebody who calls you and yells, इस तरीके से सेंटेंस बनता। या कोई कुछ नहीं कहता, या कोई कुछ नहीं कहता, देखो या के लिए और लगाया और साइड में रख दिया, सेंटेंस है कोई कुछ नहीं कहता, ठीक है। तो यहां पे जो मेरा डूअर है वो वो क्या है, कोई नहीं, ठीक है, कोई कुछ नहीं कहता मतलब कोई नहीं कुछ कहता, इस तरीके से। सो यहाँ पे जो मेरा डूअर है ये है मेरा कोई नहीं, मतलब नोबडी, ठीक है। तो नोबडी आया मेरा डूअर, सेंटेंस है मेरा प्रेजेंट इंडेफिनिट का। So doer main word action की ही फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है, nobody, main word does, action क्या है, कहना, से। अब डज छुपा से में क्या बन गया, सेज, सेज नहीं says. So nobody says anything, कोई कुछ नहीं कहता, इस तरह से। तो या कोई कुछ नहीं कहता और नोबडी सेज एनीथिंग, ठीक है। अब यहाँ पे जो देखो सेंटेंस है, हाँ कोई करता है, मतलब कोई कॉल करता है, कोई ऐसी हरकतें करता है, कोई चिल्लाता है, तो यहाँ पे समझने वाली चीज़ क्या है, कोई करता है, ठीक है, कॉल करने की बात चल रही है ना कि कोई कॉल करता है, आप पर चिल्लाता है, तो इसने बोला हाँ कोई करता है। ये सेंटेंस है जो कॉन्टेक्स्ट में चलते हैं, ध्यान से समझो, जो कि कॉन्टेक्स्ट में चलते हैं हमारे सेंटेंसेस, कि बात की बात में समझ में आ जाता है। सो यहाँ पे इसने बोला समबडी डज। अब ये क्या है सेंटेंस, ये सेंटेंस है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट कि कोई करता है, डूअर मेन वर्ड और एक्शन। डूअर कौन है, कोई, समबडी, मेन वर्ड लगा डज, एक्शन क्या है, करना, मतलब do. So somebody does do, ये बना doer main word action. Does छुपा डू के अंदर और डज बन गया, ठीक है। सो जब डज छुपा डू के अंदर तो डू के आगे ई एस लग गया, वो भी डज बन गया, समबडी डज, कोई करता है, ठीक है। अब जैसे कि मान लो मैं बोलूं कि he does not go to school, वो स्कूल नहीं जाता, मैंने बोला यार ही डज। अब ही डज का मतलब कि वो जाता है, वो स्कूल जाता है। सो ये चीज़ ना एक कॉन्टेक्स्ट में समझ में आ जाती है। अगर मैं यहाँ पे बोलना चाहूँ तो ही गोज, ये भी सही है, और जब मैंने ही डज बोला तो मतलब जिस काम के बारे में बात करें ये वो काम करता है, ठीक है।
अब ये कह रहा है आप पर कौन कॉल करके चिल्लाएगा, आप पर कौन कॉल करके चिल्लाएगा। अब ये मतलब एक सवाल कि भाई कौन तुमसे पंगा लेगा, जैसे ऐसे हम बात करते हैं ना भाई कौन पंगा लेगा तुमसे। सो ये जो फ्यूचर इंडेफिनिट के सेंटेंस नहीं होते हैं, ये जो सेंटेंसेस हैं ये फ्यूचर इंडेफिनिट नहीं होता है कि भाई कौन कौन बुलाएगा तुम्हें आ, आ, अपनी पार्टी में, तुम तुमसे कौन मुंह लगेगा। सो ऐसी जगह ये फ्यूचर इंडेफिनिट नहीं होता है, ये वुड वाले सेंटेंस होते हैं कि हु वुड डू दैट, यार ऐसा कौन करेगा, ऐसे ये जो सेंटेंसेस होते हैं। तो ये फ्यूचर इंडेफिनिट तो होता है जहाँ पे मुझे एक चीज़ फ्यूचर की इंडेफिनिट पता है कि मैं कल जाऊँगा, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा। एक होता है कि भाई मैं क्यों करता, वो वाला सेंस कि भाई मैं क्यों किसी का बुरा चाहूँगा, तो ये जो है फ्यूचर इंडेफिनिट नहीं है, ये समझना होगा। ये होते हैं वुड वाले सेंटेंस। सो आप पर कॉल करके कौन चिल्लाएगा। अब करके ये सेंटेंस शायद कल परसों भी आया था, बाय प्लस I N G लग जाएगा, बाय डूइंग समथिंग, ये चीज़ करके, हैविंग प्लस थर्ड फॉर्म लग जाएगा। और यहाँ पे मैंने बताया हुआ कि अगर आपको कुछ समझ में ना आए, सेंटेंस को बिल्कुल सिंपल फॉर्मेशन में तोड़ दो और एंड का यूज़ कर दो, मतलब आप पर कौन करके कौन चिल्लाएगा। सो हु वुड कॉल, कि कौन कॉल करेगा, ठीक है, हु वुड कॉल। तो यहाँ पे जो सेंटेंस की फॉर्मेशन बनी ये क्या बनी, सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, मेन वर्ड। अब यहाँ पे डूअर तो है ही नहीं क्योंकि हु की बात चल रही है ना, तो डूअर तो है ही नहीं, तो यहाँ पे सीधा एक्शन आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन वर्ड क्या है, who, main word would, action क्या है, कॉल, कि भाई कौन कॉल करेगा, एंड येल एट यू, और तुम पर चिल्लाएगा। इस तरीके से सेंटेंस बना है, ठीक है। So who will, who would yell at you by calling, इस तरीके से बन सकता है। हैविंग प्लस थर्ड फॉर्म का यूज़ करके बन सकता है। और एक तरीका होता है कि आप एंड का यूज़ करो, दोनों सेंटेंस को अलग अलग तोड़ दो, वो बिल्कुल सिंपल होता है। So who would call and yell at you, कि आप पर कौन कॉल करके चिल्लाएगा। ये कह रही है बेनी, वो कई सालों से मेरा मैनेजर है। बेनी, अब वो कई सालों से मेरा मैनेजर है। एक तरीका तो सेंटेंस है यहाँ पे आपका जो हैज़ बीन हैव बीन का हम यूज़ कर सकते हैं, कि क्योंकि मैंने बताया हुआ है जब भी कोई टाइम का हमें बताना हो ना कि काफ़ी टाइम से कोई चीज़ चलती आ रही है, सो मैं वहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ हैज़ बीन हैव बीन का। तो यहाँ पे भी मैं बना सकता था doer main word action, doer होता ही, फिर आता हैज़ बीन, ठीक है, he has been my manager for many years, कि वो कई सालों से मेरा मैनेजर रहा है, इस तरीके से। और ये जो सेंटेंस की यहाँ पे लैंग्वेज उन्होंने यूज़ करी है बहुत ही कैजुअल लैंग्वेज है कि ही इज़ माई मैनेजर, ये हो गया सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस कि वो मेरा मैनेजर है। सो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है, सो वो की बात करें ही, मेन वर्ड इज, अब वो क्या है, मेरा manager, my manager, he is my manager कई सालों से, फॉर मैनी ईयर्स, ठीक है, फॉर मैनी ईयर्स। अगर यहाँ पे टिपिकल होता कि वो सन 2012 से मेरा मैनेजर है, सो यहाँ पे बन जाता कि he is my manager since 2012, इस तरीके से सेंटेंस बन जाता, ठीक है। सो ज़रूरी नहीं है कि आपको सिंस और फॉर तभी लगाना होगा जब आपके पास हैज़ बीन have been वाले सेंटेंस हो, ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। एंड सेम आपको ज़रूरी नहीं है कि हैज़ बीन have been तभी लगाओगे जब आपके पास समय की अवधि हो सिंस और फॉर लगाने के लिए, ऐसा कुछ भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। सिंस और फॉर का यूज़ होता है कि कोई चीज़ किसी पर्टिकुलर टाइम से हम उसको बात कर रहे हैं कि वो कई सालों से मेरा मैनेजर है, so he is my manager for many years. और अगर यहाँ पे टाइम दिया होता so he is my manager और सिंस 2012, इस तरीके से बन जाता। अब ये कह रहा है आपको कोई दिक्कत नहीं है कि वो आप पर चिल्ला सकता है, ठीक है। पहला जो सेंटेंस है आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, तो मतलब आपको कुछ है, ये वो वाला सेंटेंस बन गया ना, तो आप कुछ रखते हो, तो ये सेंटेंस बनेगा आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का नेगेटिव सेंटेंस, ठीक है। So doer, main word not और एक्शन, और ऐसी जगह पे जो एक्शन होता है वो होता है हैव, कि मुझे कुछ है। सो डूअर कौन है? You, main word do, फिर नॉट, फिर have. You do not have, आपको नहीं है क्या, any problem. You don't have any problem, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है कि वो आप पर चिल्लाता है, that he can yell at you, ठीक है, इस तरीके से बना। दूसरा से, दूसरा सेंस यहाँ पे है यू आर कंफर्टेबल एनफ। इसका मतलब हुआ ये मैंने सिंपल प्रेजेंट के अंदर सेंटेंस ले लिया, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है, आपकी बात कर रहे हैं you, main word are. Comfortable enough का मतलब कि इतने कंफर्टेबल हो, ठीक है, इस हद तक कंफर्टेबल हो, वो वाला सेंस आता है कि आप इतने कंफर्टेबल हो, इतने सहज हो। So you are comfortable enough कि आप इतने सहज हो, आपको कोई दिक्कत नहीं है, वो वाला कि वो आप पर चिल्ला सकता है। की के लिए दैट लगाया, सेंटेंस है वो आप पर चिल्ला सकता है, ठीक है। सो डूअर, मेन वर्ड और एक्शन की ही फॉर्मेशन रहेगी। मेन वर्ड क्या है, कैन, सकता है, सकती है। सो डूअर कौन है, ही, मेन वर्ड कैन, एक्शन है चिल्लाना, येल, एच यू, ठीक है। अब शाउट में और येल में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होता है, किसी को डांटने के पर्पज से जब हम करते हैं तो टिपिकली येल के अंदर आ जाता है। आपको कोई दिक्कत नहीं है कि वो आप पर चिल्ला सकता है, you are comfortable enough that he can yell at you. तो जब लड़ाई झगड़े में या फिर किसी को डांटने के पर्पज से जब हम कोई चिल्लाते हैं ना किसी पे, तो वो येल की कंडीशन में जाता है। रिलेशनशिप में लड़ाई झगड़ा हो गया, कोई चिल्ला रहा है एक दूसरे के ऊपर, तो वो येल की कंडीशन में आता है, ठीक है। So you are comfortable enough, comfortable enough का मतलब है यहाँ पे एनफ का यूज़ बहुत ही अच्छा है, ठीक है। जैसे कि मैं बोलूँ कि, अ, दिस एक्सप्लेनेशन इज एनफ, इतनी एक्सप्लेनेशन काफ़ी है, ठीक है। मैं बोलूँ कि, अ, I am cool enough for not giving her any response, कि मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं इतना शांत हूँ कि मुझे उसको कोई प्रतिक्रिया देने की ज़रूरत नहीं है, इस तरीके से। सो यहाँ पे जो सेंटेंस बना ये बना। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कमेंट बॉक्स में जाइए, मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.